परम वंदनीय जगत जननी भारत माता, मंच पर विराजमान आदरणीय रघुनंदन जी, राकारिया मैडम, आप सब के बड़े पॉपुलर आशुतोष जी। मैं देख रहा था आशुतोष जी बड़े इमोशनल हो रहे थे बोलते समय, और किसी भी स्पीकर का इमोशनल कोशेंट तब पता चलता है जब वो दो तीन बार धन्यवाद देके फिर कुछ और आगे बोलना शुरू हो जाता है। तो ऐसा लगता है कि मन में अभी बहुत सी बातें हैं जो रह गई हैं बोलने के लिए और कुछ छूट ना जाए, तो इतने इमोशन से दो दिन से तीन दिन से आप सबको बांध कर रखा है। और आप सबका बहुत बहुत अभिवादन जो इस इंटेलेक्चुअल लीडरशिप की यात्रा में सहयात्री बनकर पिछले दो तीन दिन से साथ में चल रहे हैं। तो बेटा यहां बहुत लंबा चौड़ा भाषण देने की कोई आवश्यकता नहीं है। कुल मिलाकर हम दो दिन तीन दिन से एक विषय सुन रहे हैं और आप बहुत सारी चीजों को लगातार सुनते जा रहे हो। कई शब्द जो शायद पहले अनसुने रहे होंगे या कम सुने रहे होंगे उनको भी सुन रहे हैं। मैन्युफैक्चर्ड नैरेटिव क्या होता है, वोकिज्म क्या होता है, किस तरीके से ये इकोसिस्टम काम करता है, ये सब हमने पिछले दो दिन में देखा। लेकिन प्रश्न इतना ही है कि सारे पिछले दो दिन में ये बातें आपको बताई ही क्यों गई? तो बताई इसलिए गई थी क्योंकि हमारी अपेक्षा है और आप सबकी भी अपेक्षा है कि आप आने वाले भविष्य के ऐसे लीडर बनकर उभरेंगे, इंटेलेक्चुअल फ्रेमवर्क में एक ऐसे लीडर बनकर उभरेंगे जो ये जो इंटेलेक्चुअल कॉलोनियलिज्म से भारत लंबे समय से संघर्ष कर रहा है, इसकी जो मर्यादाएं हैं, इसकी जो बाउंड्रीज हैं, उनको तोड़ सकेगा। अब इंटेलेक्चुअल लीडरशिप की जब हम चर्चा करते हैं तो इसको दो भाग में तोड़कर देखने की जरूरत है। तो पहला शब्द इंटेलेक्चुअल हो गया और दूसरा शब्द लीडरशिप हो गया। इंटेलेक्चुअल तो हम सभी हैं और इंटेलेक्चुअल करार दे देने के लिए खुद को कोई बहुत ज्यादा प्रयत्न लगता नहीं है। प्रश्न यह है कि लीडरशिप क्या होती है। तो अब इसको बहुत सरल कर कर मैं समझाने की कोशिश करता हूं और फिर आपको यह स्पष्ट होगा कि हम पिछले दो दिन से इतनी मेहनत, कसरत, कवायद कर ही क्यों रहे थे। मोटा मोटा आप देखेंगे तो दुनिया भर के और पूरे इतिहास के जो लीडर्स हुए हैं, इनको आप दो प्रकार के लीडर्स में बांट कर देख सकते हो। दो टाइप ऑफ लीडरशिप होती है। पहली जो लीडरशिप है वो ट्रांजैक्शनल लीडरशिप है। ट्रांजैक्शनल लीडरशिप क्या है? तो ट्रांजैक्शनल लीडरशिप जो है वो जो चल रहा है वो चलते रहने देती है, कुछ परिवर्तन लाने की कोशिश नहीं करती। जो चल रही मान्यताएं हैं, जो चल रही चीजें हैं, उनका उपयोग कर कर उसे ठीक चलाए रखने के लिए लीडरशिप की भूमिका निभाती है। और दूसरी जो लीडरशिप है वो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप है। तो ये लीडरशिप के दो प्रकार हैं, एक ट्रांजैक्शनल हो गया और एक ट्रांसफॉर्मेशनल हो गया। ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप जो है उसके टेनेट में, उसके बेस में चेंज है, वो चेंज लाने की कोशिश करती है। एसेंशियलिटी जो है ट्रांसफॉर्मेशन लीडरशिप की वो चेंज है।
ये ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप जो है ये चार प्रकार से काम कर सकती है। तो दो मुख्य भाग हो गए, ट्रांजैक्शनल और ट्रांसफॉर्मेटिव। और ये ट्रांसफॉर्मेटिव लीडरशिप चार प्रकार की होती है और आप इसको जाकर बाद में सोचना तो आप दुनिया के हर नेता को इन चार पांच कैटेगरी में से एक में ले जाकर स्थापित कर सकते हो। कुछ ऐसे भी लीडर मिल जाएंगे जो किसी रोल में ट्रांसफॉर्मेशनल थे और बाद में ट्रांजैक्शनल हो गए। आ, हमारे भारत के प्रधानमंत्री रहे श्री मनमोहन सिंह जी, वो जब फाइनेंस मिनिस्टर थे तो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप थे, जब प्राइम मिनिस्टर बन गए तो ट्रांजैक्शनल लीडर हो गए। तो हमने ये परिवर्तन भी देखा है। जो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप है वो चार प्रकार की है। पहला क्या है? तो पहला करिश्मेटिक लीडर्स होते हैं, ये करिश्माई नेतृत्व होता है। इसका सबसे ज्वलंत जीता जागता उदाहरण हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। आप सोचो, जब आदमी लाल किले पर पहला भाषण देना गया होगा तो इतना मन में विश्वास चाहिए कि आज मैं भाषण की शुरुआत और भाषण का मुख्य भाग झाड़ू पर केंद्रित करूंगा और पूरे देश को प्रेरित कर लूंगा कि वो झाड़ू उठाकर मेरे साथ झाड़ू लगाने लगे, उसकी सेल्फी खींचने लगे, उसकी फोटो खींचने लगे। ये करिश्मा है, ये कैरिज्मेटिज्म है। तो पहला प्रकार का लीडर जो होता है वो कैरिज्मेटिक होता है। दूसरा जो प्रकार है वो रिफॉर्मिस्ट लीडर होते हैं। ये एक कोई विषय पकड़ लेंगे। राजा राममोहन राय का नाम सबने सुना है, सती प्रथा। सती प्रथा भारत में बरसों की प्रथा नहीं थी। ये जो प्रथा थी ये मुगल काल के कारण भारत में आई और जब हम बहुत सारी जौहर वोहर और सब घटनाएं सुनने लगते हैं और जब ये स्थापित होती गई समाज में, लेकिन जब वो काल चला गया तो ये स्थापित कुरीति को, रूढ़ी को समाज से मिटाना, इसके लिए रिफॉर्म की जरूरत थी। तो राजा राममोहन राय एग्जाम्पल है रिफॉर्मिस्ट लीडर के। तीसरा प्रकार का लीडर रेवोल्यूशनरी लीडर होता है। ये ये सामान्यतः बहुत विपरीत परिस्थितियों में से निकलता है। लिंकन होंगे, महात्मा गांधी होंगे, ऐसे हम बहुत सारे नाम उठा सकते हैं। युद्ध के समय में चर्चिल होंगे, लेनिन होंगे। हमारी इनसे मतभिन्नता हो सकती है, लेकिन ये लीडर थे और ये रेवोल्यूशनरी लीडर थे क्योंकि ये रेवोल्यूशन में से निकले थे। और चौथा जो प्रकार है, हम जिस कैटेगरी में यहां सभी बैठे हुए हैं, ये इंटेलेक्चुअल लीडर्स होते हैं। और इंटेलेक्चुअल लीडर का एक ही मूल मंत्र है, वो ये है कि वो ऐसे कुछ आइडिया को जनरेट कर सके या ऐसे किसी आइडिया, स्थापित आइडिया को तोड़ सके, एक नया नैरेटिव खड़ा कर सके। वो साइंटिफिक हो सकता है, इकोलॉजिकल हो सकता है, सोशल हो सकता है, पॉलिटिकल हो सकता है, पर वो एक आइडिया जनरेट करेगा और उस आइडिया के माध्यम से धीरे धीरे चीजें बढ़ने लगेंगी। आप और हम जितने यहां पर बैठे हुए हैं और आप सभी जो इस क्षेत्र में काम करने वाले हैं, हमारी अपेक्षा है कि आप आने वाले समय में भविष्य के इंटेलेक्चुअल लीडर होंगे। आप आज भी हैं, लेकिन आज से और ज्यादा ख्याति और प्रतिभा प्राप्त करते जाएंगे। तो अब इंटेलेक्चुअल लीडर बनने के लिए क्या-क्या क्वालिटी चाहिए हमारे अंदर, क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, तो हम कहेंगे कि ये इंटेलेक्चुअल लीडरशिप है।
सबसे पहली चीज तो हमको एक लॉन्ग टर्म गोल चाहिए, एक क्लियर विजन ऑफ फ्यूचर चाहिए। ये चाहिए कि मैं भविष्य में क्या करने वाला हूं। इसका एक जीता जब एक, मैं तो जीता जागता ही कहता हूं, इसका एक सबसे ज्वलंत उदाहरण जो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संस्थापक डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार हैं। 1925 में जब संघ की स्थापना करी थी और जब नागपुर में मोहिते के बाड़े में वो पहली शाखा लगी थी, तो कौन कल्पना कर सकता था कि उस पहली शाखा के 11 स्वयंसेवक 17, 18, 19 साल के बच्चों की स्थिति आज ये होगी कि संख्या लाखों और करोड़ों में भारत में पहुंच जाएगी। कौन सोच सकता था कि इस एक संगठन से निकलकर इतने सारे संगठन खड़े हो जाएंगे जो हर क्षेत्र में दुनिया का नंबर एक संगठन हो जाएंगे। लेकिन एक क्लियर विजन था, एक क्लियर आउटकम था। जब लोग कहते थे कि हिंदू राष्ट्र का नाम लेना भी हंसी का पात्र बनने जैसा है, तब भी इतनी ताकत थी, इतनी ऑथेंटिसिटी थी कि वो नाम ले सकें और एक विजन, एक गोल को लेकर ना केवल स्वयं चले बल्कि पूरे संगठन को चलाया। तो सबसे पहले तो आप जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, एक लॉन्ग टर्म विजन, एक लॉन्ग टर्म आउटकम चाहिए। हो सकता है आपका कार्यक्षेत्र आपका कैंपस ही होगा, पर अगर कैंपस में 4 साल रहने वाले हैं तो मेरे 4 साल के बाद मैं कैंपस में क्या परिवर्तन कर कर जाऊंगा। तो पहली चीज जो चाहिए वो एक लॉन्ग टर्म विजन या गोल चाहिए। दूसरी जो चीज चाहिए इसे हम कहते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस, इमोशनली इंटेलिजेंट चाहिए। अब यह शब्द बड़ा विचित्र सा है। देखो, इंटेलिजेंट सभी हैं जो उठा पटक, और मैं राजनीति के क्षेत्र में हूं तो बहुत सारे ऐसे लोगों से मिलता हूं जिनका इंटेलिजेंस कोशेंट बहुत हाई है, इमोशनल कोशेंट बहुत कम है। तो इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए। अब ये इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होती है, तो आपको एक घटना बताता हूं। हम सब ने नाम सुना है, बाबा साहब अंबेडकर के धर्म परिवर्तन की कहानी भी सुनी है, परंतु अगर शायद वो चीजें नहीं हुई होती, उस समय बौद्ध धर्म नहीं अपनाया होता, तो भारत के पाकिस्तान की जगह और भी टुकड़े होते। पूज्य बाबा साहब अंबेडकर की श्रीमती थी, जब मृत्युशैया पर आ गई तो लगभग जब मौत के करीब थी तो बार बार ये चाहती थी कि कालाराम मंदिर में जाकर दर्शन कर लें। दर्शन करने की अभिलाषा पूरी नहीं हो पाई। जब अभिलाषा पूरी नहीं हो पाई तो उनकी मृत्यु के बाद बाबा साहब अंबेडकर अपने कुछ अनुयायियों के साथ उस मंदिर पर पहुंचे और ये सोचा कि अब जाकर यहां पर दर्शन करके कम से कम अपनी श्रीमती की जो इच्छा है उसको पूरा करूंगा। मंदिर की सीढ़ियां चढ़ने लगे। जब सीढ़ियां चढ़ रहे थे तो बीच में जो मंदिर के तब के पुजारी थे, स्थापित मान्यता थी, उनने रोक लिया, डंडे बरसाने लगे और बाबा साहब अंबेडकर और उनके अनुयायियों पर एक तरीके से हमला जैसा हो गया। अब वहां की परिस्थिति यह थी कि जो पुजारी रोक रहे थे उनकी संख्या बहुत कम थी और जिन पर हमला किया जा रहा था उनकी संख्या बहुत ज्यादा थी। बाबा साहब अंबेडकर चाहते तो एक हल्के से इशारे से यह स्थिति परिस्थिति पलट सकती थी, पर जैसे ही उनके अनुयायी उग्र होने लगे तो उन्होंने तुरंत बहते खून के साथ भी हाथ दिखाकर बोला कि ये नहीं करना है, मैं समाज में वैमनस्य, विभेद, भाइयों में झगड़ा करने के लिए यहां नहीं आया हूं, मैं भगवान के दर्शन के लिए आया था, ये मानता हूं कि मेरा दर्शन पूरा हो गया। ये इमोशनल इंटेलिजेंस है। इंटेलिजेंस तो है पर इमोशनल कंटेंट जो है वो इसमें स्थापित है, वो इसमें बना हुआ है। तो दूसरी चीज जो चाहिए वो इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए। और फिर जब आप, आप, आप जाकर फील्ड में काम करोगे तो तीसरा एट्रीब्यूट जो चाहिए वो है परसिवरेंस, लगातार लगे रहना, थकना नहीं, हारना नहीं, लगे रहना। जो काम करते हो उसमें सफलता मिले ना मिले, उसमें थकने और हारने का स्कोप नहीं होगा आपके पास। चाणक्य को जब धनानंद ने निकाल दिया अपने राज्य से, तो ऐसा बताते हैं कि वो जब जंगल से जाने लगे तो एक प्रकार की घास है कुशा, वो गड़ने लगी पैर में। अब जब गड़ने लगे तो जिद्दी तो थे, परसिवरेंट थे, तो उन्होंने वो घास उखाड़नी शुरू करी। अब वो घास बहुत आसानी से उखड़ती नहीं है, तो किसी ने उनको निकलते निकलते बता दिया कि अगर इसमें कोई मीठी चीज डाल देंगे तो जो चींटियां हैं वो जड़ों पर लगने लगेंगी, और जड़ों पर चींटियां लगने से आप जो ये घास है इसे उखाड़ पाएंगे। तो चाणक्य जहां जहां से मांग मांग के, अब, अब आचार्य थे तो जाकर भिक्षा में शक्कर मांग मांग के पानी में कुछ मीठा करने की चीज घोलते, जाकर बार बार उसको घास पर छिड़कते, फिर थोड़ी देर बैठे रहते, फिर वापस जाते और फिर उस घास को उखाड़ते। वो मीठी चीज इकट्ठी करते रहे, पानी बनाते रहे, पानी डालते रहे, परंतु जब तक पूरी घास उस मैदान से उखाड़ नहीं दी तब तक रुके नहीं। ये परसिवरेंस चाहिए कि हम जब अपना कोई काम ठान लेते हैं, वो सही है या गलत है, पर जब लगे रहेंगे तो उस पर लगातार लगे रहेंगे। और इन सब चीजों के साथ पैशन भी चाहिए और कंपैशन भी चाहिए। और कंपैशन के बिना वाला पैशन जो है वो भारत में स्वीकार्य नहीं है। भारत में वो इंटेलेक्चुअल लीडरशिप नहीं खड़ी कर सकता। आप सबने कलाम साहब का नाम सुना है, और कलाम साहब हम सभी के प्रेरणा स्रोत हैं। ग्वालियर से कुछ लोग यहां पर आए होंगे। कलाम साहब जब ग्वालियर में डीआरडीओ के चीफ बन गए तो डीआरडीओ के चीफ बनकर ग्वालियर पहुंचे और ग्वालियर जाकर उनने परिसर को घूमना शुरू करा, परिसर को देखना शुरू करा। अब आप देखो, जैसे कोई बिल्डिंग देख रहे होंगे ना, जैसे मैडम ये NLIU का कैंपस है, तो उन्होंने जब परिसर पूरा देख लिया, परिसर पूरा देखकर बाहर बाहर आए। मैं कंपैशन की बात कर रहा हूं और ये पूरी कहानी सुनते समय ध्यान रखना कि मैं एक ऐसे व्यक्ति की बात कर रहा हूं जिसको कि भारत मिसाइल मैन के नाम से जानता है, जो मिसाइल बनाते हैं। तो वो पूरा परिसर देखकर बाहर पहुंचे। बाहर उनने देखा कि दीवार बनी हुई है और दीवार पे सिक्योरिटी पर्पस के लिए, आप सबने शायद देखा होगा पुराने घरों पे दीवार में सिक्योरिटी के लिए कांच लगा दिए जाते थे। तार की फेंसिंग महंगी पड़ती थी, लोग निकाल कर ले जाया करते थे, तो कांच गड़ा दिया जाते थे सीमेंट के अंदर, और वो कांच से कोई घुस नहीं पाएगा, उसको लग जाएगा, इसलिए कर देते थे। कलाम साहब ने डीआरडीओ का वो ऑफिस संभालने के बाद जो पहला इंस्ट्रक्शन दिया, वो पहला इंस्ट्रक्शन था कि ये सारे कांच उखाड़ देने चाहिए। अब अधिकारी बड़े परेशान थे, तो वो उनके पास लौटे कि बोले आपने सारा तो कर लिया, अब ये कांच हटाने का इंस्ट्रक्शन क्यों दे रहे हो? तो ऐसा व्यक्ति जो भारत की मिसाइल बनाता था, ऐसा व्यक्ति जो युद्ध के हथियार बनाता था, उसका कहना था कि ये कांच लगे रहने से पानी की तलाश में गर्मी में जब पक्षी आते हैं वो पक्षी घायल हो जाते हैं, इसलिए कांच इन दीवारों पर से हटा देना चाहिए।
ये कंपैशन चाहिए। हम अपना कार्य करते हुए भी, अपना कर्म करते हुए भी अपने संस्कारों में बसे हैं कि नहीं, अपने संस्कारों में रचे हैं कि नहीं। इंदिरा नूई पेप्सी की चेयरमैन बन गई और ऐसा बताते हैं कि अगर पेप्सी के इतिहास को आप कई अध्यायों में बांटोगे तो पेप्सी ने जो अपनी हेल्थ ड्रिंक्स पर, प्रिकॉशंस पर, स्टैट्यूटरी वार्निंग्स पर जो जाना शुरू करा, वो इंदिरा नूई के कार्यकाल के बाद शुरू करा, क्योंकि भले ही कोल्ड ड्रिंक और एरेटेड ड्रिंक्स बेच रही थी, पर यह जानती थी कि कहीं ना कहीं इसका स्वास्थ्य पर प्रभाव भी पड़ता है। तो रूटेड भी चाहिए और कंपैशन भी चाहिए। तो कुल मिलाकर आपने इंटेलेक्चुअल लीडर बनना है जो आप हो, तो कुछ चीजों को हमने अपने अंदर बहुत अच्छे से करना होगा। एक, लंबे समय का गोल चाहिए। दूसरा, कार्य क्षेत्र की डेफिनेशन चाहिए कि मैं कहां पर काम करने वाला हूं। तीसरा, सिर्फ इंटेलिजेंस से काम नहीं चलेगा तो इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए। चौथी चीज, परसिवरेंस चाहिए, लगातार मेहनत लगे रहने की क्षमता चाहिए। पांचवी चीज, पैशन चाहिए अपने काम के प्रति, और उसके साथ ही छठवीं चीज कंपैशन चाहिए। और इन सबको बांधते हुए ऑथेंटिसिटी, प्रमाणिकता चाहिए। आप जो कहते हो, जो बता रहे हो, वही कर रहे हो, वही आपके जीवन में दिख रहा है, ये ठीक है कि नहीं। जनसंघ की स्थापना हो गई, दीनदयाल उपाध्याय जी उसके अध्यक्ष हो गए, चुनाव लड़ने वाले थे तो भागलपुर में बिहार से चुनाव लड़ना तय हुआ। अब भागलपुर से चुनाव लड़ रहे थे, जब चुनाव लड़े तो उनकी टीम बैठी, उनकी टीम ने आकर उनसे ये कहा कि आप अगर अपने सारे पोस्टर्स पे दीनदयाल उपाध्याय लिखने की बजाय पंडित दीनदयाल उपाध्याय लिखेंगे तो वोट मिलने की क्षमता ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि यहां पर ब्राह्मण वोटर की संख्या ज्यादा है। दीनदयाल जी का उनको उत्तर था, मैं भले ही चुनाव हार जाऊं परंतु ये पंडित और गैर पंडित कर कर चुनाव नहीं लड़ूंगा। उन्होंने पंडित नहीं लिखा और चुनाव हारे, लेकिन अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं करा। तो जो हम कह रहे हैं उसकी ऑथेंटिसिटी चाहिए। ये सारा कंटेंट हमारे अंदर होगा तो हम ये मानते हैं कि हम एक प्रकार का इंटेलेक्चुअल लीडर हैं। लेकिन अब आपकी जो लीडरशिप है वो मैनिफेस्ट होना चाहिए, वो बाहर निकल कर आना चाहिए। तो जब बाहर निकल कर आती है, इसके तीन ही प्रकार होते हैं और एक चौथा प्रकार मैं आपको अंत में बताऊंगा तो विषय स्पष्ट होगा। एक लीडरशिप होती है जो एक्शन से बनती है, दूसरी लीडरशिप होती है जो शब्दों से व्यक्त होती है, शब्दों से बनती है, तो that is leadership by words. तीसरी लीडरशिप है जो उदाहरण से बनती है, so that is leadership by example. और फिर एक चौथा अन्य प्रकार है जिस पर अपन बाद में चर्चा करेंगे। पहला प्रकार है कि आपकी लीडरशिप, आप इंटेलेक्चुअल लीडरशिप स्थापित करने के लिए खूब बड़ी बड़ी किताबें लिखें, लंबे चौड़े भाषण दें, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। कई बार एक छोटा सा करा हुआ एक्शन भी लीडरशिप के संदेश को इतनी स्पष्टता से दे देता है कि और कुछ सोचने की जरूरत नहीं पड़ती। सत्तर अस्सी के दशक में नाइनटीन सेवेंटी एटी में एड्स की बड़ी चर्चा थी। अब जब एड्स की चर्चा थी तो पुराने लोगों को सबको, दीपक जी वगैरह को ध्यान होगा, एड्स की चर्चा ऐसे होती थी कि अछूत है, मतलब देखने से फैल जाएगा, सूंघने से फैल जाएगा, छूने से फैल जाएगा, ये सारी चर्चाएं होने लगी।
अब जब चर्चाएं हो गई तो इनके कारण एड्स के मरीजों का विक्टिमाइजेशन होने लगा, उनके, उनके, उनके खिलाफ घृणा के, घृणा का भाव पैदा होने लगा। धीरे धीरे ये एविडेंस इकट्ठा हो गया कि एड्स छूने से नहीं फैलता। मुझे याद, पुराने सारे लोगों को याद होगा, दूरदर्शन पर नाको, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन का एक, एक एड आया करता था कि एड्स छूने ने नहीं फैलता, छूने से सिर्फ प्यार फैलता है, ऐसा करके एक एड आया करता था। लेकिन एड्स को लेकर ये अब दुनिया भर के साइंटिस्ट लिख रहे थे कि भाई लोगों से बात करिए, इससे नहीं फैलेगा, इनको विक्टिमाइज मत करिए, इनको छू सकते हैं, इनके साथ प्रेम का व्यवहार कर सकते हैं, लेकिन स्थापित नहीं हो पा रहा था। तो एक्शन से, एक छोटा सा एक्शन से कैसे नैरेटिव बनाया जाता है, इसका ये उदाहरण है। 19 अप्रैल 1987 को लेडी डायना, प्रिंसेस डायना थी उस समय, तो प्रिंसेस डायना जो है वो ब्रिटेन की राजकुमारी थी। उनने बकिंघम के, बकिंघम पैलेस के पास में एक अस्पताल में एक एड्स के वार्ड का इनॉग्रेशन करा। क्योंकि डायना उस वार्ड को देखने जाने वाली थी, इसलिए दुनिया भर का इंटरनेशनल Media उसको कवर कर रहा था। वो अंदर पहुंची, सारे मरीज जो थे वो लाइनअप में खड़े हुए, ऐसा लग रहा था कि अब ये एड्स के मरीजों को देखकर निकल जाएंगी। लेडी डायना अंदर गई, अंदर पहुंची, एड्स के पहले मरीज के पास पहुंची और बड़े ही प्रेम से उससे हाथ मिलाया। सिर्फ इस हाथ मिलाने से ये नैरेटिव चेंज हो गया और ये स्थापित होने लगा दुनिया भर में कि छूने से एड्स नहीं फैल सकता। तो this is establishing a narrative by a small action. कई बार आप अपने जहां जिस कार्य क्षेत्र में रहोगे, एक छोटा काम कर कर भी नैरेटिव स्थापित कर सकते हो। दूसरा तरीका है बाय वर्ड्स। इसका सबसे बड़ा जीता जागता उदाहरण है अमेरिका में उस रेवोल्यूशनरी का नाम आप सबने सुना होगा, Martin Luther King. Martin Luther King 14 October 1964 को जब अपनी सबसे फेमस स्पीच, शायद कुछ लोगों ने सुना होगा, आई हैव अ ड्रीम नाम की वो स्पीच है, जब वो देने खड़े हुए थे तो वो स्पीच बहुत लंबी चौड़ी नहीं थी। उस स्पीच के शुरू के चार सेंटेंस क्या थे और उससे कैसे नैरेटिव बनाया जाता है, इसका मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं। उस स्पीच के पहले चार सेंटेंस थे, I have a dream that I will live, that my, that I have a dream that my four children will live in a nation which will not judge them by the color of their skin, but by the content of their character. ये छोटा सा सेंटेंस था। अब इससे आप देखो सब स्थापित होगा। आई हैव अ ड्रीम मतलब मैं एक ड्रीम देख रहा हूं, आज ये सत्य नहीं है। दैट माई फोर चिल्ड्रन मतलब मैं मेरे और तुम्हारे बच्चों के भविष्य की बात कर रहा हूं। Will not be judged by the colour of their skin, यानी ये श्वेत अश्वेत के प्रति जो द्रोह है वो चल रहा है। But by the content of their character, मतलब कैरेक्टर अंततः स्किन के कलर से ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये दूसरा तरीका है एस्टैब्लिशिंग लीडरशिप बाय वर्ड्स। तीसरा है बाय एग्जाम्पल। चिली में एक सैन होजे नाम की जगह है, वहां पर एक 2010 की घटना है, एक माइन में 700 मीटर नीचे अड़तीस मजदूर सत्तर दिन के लिए फंस गए। उनका जो लीडर था उसका नाम था लुइस उरूजा। तो लुइस उरूजा लगातार उनको मोटिवेट करता रहा। वहां करने का तो कुछ था नहीं, सोचो सत्तर दिन खाना भी कैसे जाता होगा। लेकिन सत्तर दिन बाद जब वो पूरे मजदूर निकाले गए और लुइस उरूजा से ऊपर आकर पूछा कि आप जब नीचे थे तो क्या हुआ और कैसा हुआ और सब दुनिया भर की बातें हैं, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे, तो उसका एक छोटा सा उत्तर था, this was a very long shift. मतलब ये इस बार की जो मेरी आठ घंटे की शिफ्ट थी ये सत्तर दिन की हो गई। बस इतना सा कह के कितना चीजों को सरल बनाया जा सकता है। तो this is leadership by example. और चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट और आखिरी बात जो आपसे है वो है लीडरशिप बाय इनएक्शन। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यहां कुछ कहना नहीं है, कुछ करना नहीं है, लेकिन आप बिना कुछ कहे बिना कुछ करे भी नैरेटिव बदल सकते हो। उन्नीस सौ पचपन की घटना है ये। अमेरिका जो हमको आज ह्यूमन राइट्स की शिक्षा देता है, इसके बारे में ये आंकड़ा आप ध्यान रखना कि स्वतंत्र होने के ढाई सौ साल तक महिलाओं के पास वोटिंग के अधिकार नहीं थे और स्वतंत्र होने के तीन सौ साल तक अश्वेतों के पास किसी भी प्रकार का कोई भी अधिकार नहीं था, जो अफ्रीकन अमेरिकन थे। उन्नीस सौ पचपन में जो बसें चला करती थी अमेरिका में, उस बस में ब्लैक्स के बैठने की जगह अलग हुआ करती थी और वो बैठने की जगह में व्हाइट ब्लैक्स जाकर पीछे बस में बैठा करते थे। और एक और नियम था इसके साथ, वो नियम यह था कि अगर बस में व्हाइट्स की संख्या ज्यादा हो गई तो जो ब्लैक वाले लोग जो बैठे हुए हैं पीछे, इनको अपनी सीट से खड़ा हो जाना पड़ेगा और व्हाइट व्यक्ति जाके उस सीट पर भी बैठा बैठ जाएगा जो कि ब्लैक्स की सीट थी। एक रोजा पार्क करके महिला थी, शिक्षक थी, स्कूल में पढ़ाती थी, वो एक बस में जा रही थी, फ्लोरिडा की घटना है ये, और बस में जाकर वो जो ब्लैक्स के लिए डेजिग्नेटेड सीट थी उस पर जाकर बैठ गई। बैठ गई, बस चलने लगी, थोड़ी देर में बस पूरी भर गई। जब पूरी भर गई तो एक अन्य व्हाइट व्यक्ति आया। वो व्हाइट व्यक्ति के कारण उसने रोजा पार्क से कहना शुरू करा कि उठो उठो, सीट खाली करो, खाली करो। रोजा पार्क ने उससे कुछ नहीं कहा, उसको कोई उत्तर नहीं दिया, ना शब्द से कोई उत्तर दिया, ना एक्शन से कोई उत्तर दिया। वो सिर्फ अपनी सीट पर बैठी रही और एक दो मिनट की चर्चा के बाद खिड़की खोलकर खिड़की से बाहर देखने लगी। कोई एक्शन नहीं था। रोजा पार्क को उन्नीस सौ पचपन के अमेरिका में उस चीज के लिए ना केवल नौकरी से बर्खास्त करा गया बल्कि उनको अरेस्ट भी करा गया। कई साल बाद जब ये अश्वेतों के खिलाफ जो एक तरीके का डिस्क्रिमिनेशन था ये जब टूटा अमेरिका में, तो अमेरिका की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसने रोजा पार्क को first lady of human rights की संज्ञा दी। यहां पर नैरेटिव तोड़ने के लिए कुछ कहना नहीं पड़ा, कुछ करना नहीं पड़ा, सिर्फ अन्याय जो है उसको नजरअंदाज कर कर इनएक्शन से हमने अपना विरोध दर्ज करा दिया। तो आप अब जब जाकर अपने क्षेत्र में काम करना पड़ोगे, करना शुरू करोगे तो ये चार पांच चीजों का उपयोग करना पड़ेगा। कभी कुछ कहना भी पड़ेगा, कभी कुछ करना भी पड़ेगा, कभी उदाहरण के साथ चीजें स्थापित भी करना पड़ेंगी। और इंटेलेक्चुअल लीडर की जो एक सबसे बड़ी प्रॉपर्टी होना चाहिए, कई बार शांति से चीजों को सहना भी पड़ेगा। ये चारों चीजें जब हम करेंगे तो शायद जिस प्रकार के कथानक और नैरेटिव चल रहे हैं ये तोड़ पाएंगे।
देखो, आपकी हमारी सबकी बेटा एक कल्पना है, हम सब जो यहाँ इकट्ठे हैं, इतनी कठिन कठिन बातें, इतनी क्लिष्ट क्लिष्ट बातें सुन रहे हैं, वो इसलिए सुन रहे हैं कि हम जाकर अपने क्षेत्र में भारत का जो पुराना गौरव है उसको पुनर्स्थापित करने के लिए अपना कुछ योगदान दे सकें, अपना कुछ काम कर सकें। हम जाएंगे तो अपने कैंपस में, अपने कॉलेज में, अपने मोहल्ले में, अपनी बस्ती में कहीं ना कहीं तो जाकर काम करेंगे। कुछ चीजें बिल्कुल अपने मन में पाल कर रखेंगे। एक, ये YTC जो थी, जो Young Thinkers Conclave था, ये हमारे अध्ययन की शुरुआत हो, अध्ययन का अंत ना हो। दूसरा, हम जो अध्ययन कर रहे हैं उसको वेरीफाई करें, सिर्फ सुनी बातों पर विश्वास नहीं, उसको रिफर कर कर रिसर्च करने की कोशिश करें। तीसरा, जितना स्वयं की बातों का अध्ययन करते हैं उतना ही विरोधी पक्ष की, सामने वाले पक्ष की बातों का भी अध्ययन करें। और चौथा, जब हम उन सब चीजों से कन्विंस हो जाएं तो फिर अपनी बात कैसे फैले, कैसे आगे जाए, एक से पांच, पांच से दस, दस से सौ, सौ से हजार का सफर कैसे तय, तय करे, इसके लिए साथ मिलकर कुछ योजना भी बनाएं। और पांचवी और अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण बात जो है, ये जो समूह बना है, ये जो ग्रुप बना है, ये जो एक इकट्ठा होना हमने शुरू करा है, ये इकट्ठे होने की प्रवृत्ति कभी खत्म नहीं करना। हम अगर सामूहिक ताकत के रूप में इकट्ठा होना शुरू कर दिए तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो हमारे सामने खड़ी हो सकती है या हमारे सामने टिक सकती है। आपके और मेरे सबके सपनों में एक भारत है, ऐसा भारत जो सुपर पावर है, ऐसा भारत जो ओलंपिक में बहुत सारे मेडल जीतता है, ऐसा भारत जो space technology, research technology, medicine medicine सब में बहुत आगे है, ऐसा भारत जो सही मायने में विश्वगुरु है। पर ऐसे भारत बनाने की शुरुआत आपके और मेरे प्रयत्नों से ही होगी। निश्चित मानिए, आपने और मैंने अगर साथ मिलकर प्रयत्न करना शुरू कर दिए तो इंडिया से भारत तक का यह सफर हम पूरे मान, अभिमान और स्वाभिमान से तय करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।